Hello friends, welcome to Genius GK Star friends आज के से वीडियो में हम जहार एखन राज जैसे समन्दित most important GK GSM Qs तब 50 questions से वीडियो में हम कबर करेंगे स्प्रेंड यह question आपके आने वाले किसी भी exam के point of view से बहुत ही important है अगर आप इन में से किसी भी question का answer जानते हैं तो अपना answer नीचे comment box में बता सकते हैं वीडियो की end तक बने रहना और end में आप सभी के लिए question है उस का answer आप सभी को comment box में बताना है friends चलिए शुरू करते हैं जहार खन राज जी का गठन कब हुआ था सही answer है option C दिखे जहार खन राजी का गठन हुआ था पंदरा नॉम्बर सन 2000 में और जहार खन इसका गठन पंदरा नॉम्बर सन 2000 को बिहार से अलग करके बनाय गया था जिसके पिछे आदिवासी और निवासी और अन्य इस्थानिय समूहों की लंबी संघर्ष की एक मुख्य वजा थी next question जहार खन र किस भारती राज से अलग होकर बना था सही answer है option A बिहार राज से next question जहार खन र की राजधानी कौन से है सही answer है option A राची next question जहार खन की जीवन रेखा की रूप में कौन से नदी जानी जाती है सही answer है option C दा मोदर नदी दिखे दा मोदर नदी को जहार खन की जीवन रेखा की रूप में जाना जाता है जहार खन की सीमा कितने राजधों के साथ लगते है दिखे जहारखंड की सीमा कुल चार राजुक साथ लगती है सयांसर है उप्सन भी और जहारखंड की सीमा है पूरुव में पस्चिम बंगार और पस्चिम में उत्तर प्रदेश और छत्तिस गल राजिक साथ लगती है और उत्तर में बिहार और दक्षिड में उड़िसराजी से लगती है लगबख संपूरर प्रदेश छोटा नागपुर पठार पर अवस्तित है जारखंड के किस सहर को कोईले की राजधनी कहा जाता है सैयांसर है उप्सन भी धनबाद सहर को धनबाद सहर को यह कोईले के राजधनी कहा जाता है नेक्ष्ट कोशल जारखंड में कितनी लोगसवा शीटे हैं सैयांसर है उप्सन A कुल 14 लोगसवा सीटे नेक्ष्ट कोशल जारखंड में कितने जिले हैं दिखे जारखंड में कुल 24 जिले हैं सही आंसर है उपसन सी नेक्ष्ट कोचन जारखंड राज का राज की पसू कौन सा है दिखे जारखंड राज का राज की पसू है हाथी सही आंसर है उपसन भी हाथी नेक्ष्ट कोचन जहारखंड में कितने रजन जाती समूह है देखे जहारखंड में कुल 32 जन जाती समूह है और यहां 32 जन जाती समूह है जिन में संथाल मुंडा और राव और हो प्रमुख है जहारखंड की 32 जंजातियों में से 8 आधिम जंजाते समूह हैं जहारखंड में कितने विशुव देले हैं सैयांसर है उपसंसी दिखे जहारखंड में कुल 7 सरकारी विशुव देले हैं Next question जहारखंड किस राज से कटकर बना था जहारखंड यहां बिहार राज से अलग होकर बना है Next question जहारखंड का इस्थापना दिवस कब मनाय जाता है जहारखंड इसका इस्थापना दिवस मनाय जाता है 15 नॉम्बर को सैयांसर है उपसंबी Next question जहारखंड में सरवाधिक महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है दिखे जहारखंड में सरवाधिक महिला साक्षरता वाला जिला है राजची सैयांसर है उपसंबी राजची जिला Next question हुन्रू जल प्रपात किस जिले में है से अंसर है उप्सन ए रांची जिले में दिखे हुन्रू जल परपात यहां सुवर रेखा नदी के दोरान बनाई गई है और जहां 320 फीट की उचाई से गिरती है जो उचितम जल परपात में से एक है मैथन जल विदूत केंदर जहारखंड के किस जिले में इस्तित है से अंसर है उप्सन ए धनबाद जिले में नेक्ष्ट कोचन जहारखंड में चावल अनुसंधान केंदर किस जिले में इस्तित है सैयांसर है उप्सन सी हजारी बाग जिले में नेक्ष्ट कोशन जहारखंड का सिमला किसे कहा जाता है दिखे जहारखंड का सिमला कहा जाता है राची को सैयांसर है उप्सन ए राची नेक्ष्ट कोशन गंगा निदी जहारखंड के किस जिले में बहती है सियांसर है उपसिन D. साहिब गंज जिले में next question ज्यारखन राज जी में साइन्स सिटी की स्थापना कहा की जा रही है सियांसर है उपसिन D. राची में next question किस देस के सहयोग से राची में Foundry, Forge, सैयंतर कारखारना इस्थापत किया है सयांसर है उप्सन ए पूर्व चेको उस्त्रोव वाकिया के सहयोग से जारखंड में किस नदी पर तिलाईया जर्ब विद्धुत पर योजना इस्थापित है सयांसर है उप्सन भी बढाकर नदी पर नेक्ष्ट कोचन उत्तर पूर्वी सिमान्त किर्सी पर देश नेक्ष्ट कोचन राज में चांडिल जल विद्धुत योजना किस नदी पर है सयांसर है उप्सन भी दिखे जारखंड राज में चांडिल जल विद्धुत पर योजना इहाँ स्वर्वर रेखा नदी पर है नेक्ष्ट कोचन जारखंड राज में राज महर ट्रेप कहां इस्तित है दिखे जारखंड राज में राज महर ट्रेप है यह है उत्तर पूर्वी भाग में सयांसर है उप्सन ए नेक्ष्ट कोचन जारखन्ड में सरवादिक कौन सा सैल पायाता है जारखन्ड के किश्चेतर को खनिज भंडार कहा जाता है सैंसर है अपसंडी दा मुदर घाटी को जारखन्ड राज की पूर्व से पस्चिम की लंबाई कितनी है सैंसर है उपसंडी देखे जारखन्ड राज की पूर्व से पस्चिम की लंबाई है 403 किलो मीटर सैंसर है अपसंडी दा मुदर घाटी को खनिज जारखन्ड राज का उत्तर से दक्षिर विस्तार कितना है दिखे जहारखन राज का उत्तर से और दक्षिर तक का विस्तार है 322 किलो मेटर सही आंसर है उप्सन B नेक्स्ट कोशन जहारखन का शेतरफल भारत के कुल शेतरफल का कितना प्रित्सद है सही आंसर है उप्सन C दिखे जारखन राज का कुल छेतरपल भारत के छेतरपल से है 2.42 प्रितिसद Next question निम्न में से कौण सी नदी जारखन राज की है सैयांसर है अप संडी दिखे जारखन राज की प्रमुख नदिया है उत्तरी कोयल नदी और दामुदर नदी और स्वर्ड रिखा नदी जारखन राज का सरवाधिक ठंडा इस्थान कहां है दिखे जारखन का सरवाधिक ठंडा इस्थान है नेतर हाट में जारखन राज का सबसे उचा छेत्र है सैयांसर है उपसन भी नेतर हाड शेतर नेक्ष्ट कोचन जारखंड की कोण सी नदी कीकट नाम से प्रसिद्ध है देखे जारखंड कीकट नाम से प्रसिद्ध नदी है पुनपुन नदी सैयांसर है उपसन भी पुनपुन नदी नेक्ष्ट कोचन किस जिले में नियूनतम महिला साक्षरता है जहार खंड के पाकुठ जिले में सबसे कम जनसंख्या है सबसे कम जनसंख्या है सबसे कम जनसंख्या पायती है जहार खंड के किस जिले का सरवाधिक लिंगा नुपात है सबसे कम जनसंख्या पाकुठ जहार खंड के किस जिले का सरवाधिक लिंगा नुपात है जहार खंड में कुल कितने प्रखंड है सबसे कम जनसंख्या पायती है दिखे जहारखन राज में कुल 260 प्रखंड है, 45 अनमंडल है, नेक्ष्ट कोशन जहारखन राज के किस जिले में सरवाधिक जनसंग्या है, रांची में सही अंसर है, उपसन भी रांची जिला में, नेक्ष्ट कोशन राज का सरवाधिक पूरुस साक्षरतावा जिला कौशन है, सही अंसर है उपसन C, धनबाद जिला, नेक्ष्ट कोशन जहारखन राज में कुल कितने अनमंडल है, सही अंसर है उपसन A, 45 अनमंडल, नेक्ष्ट कोशन जहारखन राज का राज की पक्षी कौन सा है दिखे जहारखन राज का राज की पक्षी है कोयल सेयांसर है उपसन ए कोयल नेक्ष्ट कोशन जहारखन राज का राज की पुस्व कौन सा है सेयांसर है उपसन डी पलास नेक्ष्ट कोशन राजी के किश जिले में तोप चांचे जील इस्थित है दिखे तोप चांचे जील है धनबाद जिले में सयांसर है उपसंडी धनबाद जिले में नेक्ष्ट को जन किश जिले में राज महल फासिल अभैर इस्थित है दिखे राज महल फासिल अभैर है जारखंड में पहालो की राणी के नाम से प्रसिद्ध है नेतर हाड नेक्ष्ट कोशन जारखंड की ओद्योगी की राजधनी है सैयांसर है उप्सन से जमसेदपूर नेक्ष्ट कोशन जारखंड राज में जुमर गीत किस अवसर पर गाय जाता है दिखे जुमर गीत गाय जाता है पर्वतेवार के अवसर पर सैयांसर है उप्सन डी उर्जन की उर्जा को मापा जाता है Death Friends या Question आप सबी के लिए है और इस Question का अंसर आप सबीको नीचे Comment box में ताना है अगर आपको यह वीडियो पसंदर आजाई इस वीडियो को लाइक करें शेर करें अगर आपे चैनल परना है तो चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीटियो